हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। आपका हमारे YouTube channel chemistry point by Dr. C.V Sir में स्वागत है। आज हम आपको कार्बोक्सिलिक का लेक्चर नंबर 12 पढ़ाएंगे। इसमें हम आपको बताएंगे, देखिए इससे पहले हम आपको बता चुके हैं कि alcohol group in react with hydrogen atoms, यानी कार्बोक्सिलिक में एक अल्कोहल ग्रुप होता है और उसमें हाइड्रोजन से रिएक्शन कंप्लीट हो गई थी। यानी जैसा कि हम आपको ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप है ये वाला, अगर इस पार्ट से रिएक्शन हो चुकी है, आज जो रिएक्शन बताने के लिए जा रहे हैं वो OH ग्रुप से बताएंगे। किससे बताएंगे? OH ग्रुप। किससे बताएंगे? OH ग्रुप से रिएक्शन होगी। और आपको बैक टू बैक प्रीमियम मिलते रहेंगे और लगातार चैनल पर बने रहिए, जिससे कि आपका बहुत जल्दी सिलेबस कंप्लीट हो जाए। एक बात का रिक्वेस्ट करूंगा, यदि आपको हाथरस शहर में ऑफलाइन या ऑनलाइन कोचिंग चाहिए तो हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं व्हाट्सअप नंबर पर, direct back to back premium मिलेंगे आपको। तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं reaction of reaction of OH group, यानी OH समूह से अभिक्रिया, OH समूह से अभिक्रिया। OH समूह में सबसे पहले जो रिएक्शन बताने के लिए जा रहा हूं मैं वो है एस्ट्रीफिकेशन। क्या है? एस्ट्रीफिकेशन, जिसको बोलते हैं हम एस्टीकरण। बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, इसको हम अल्कोहल में भी पढ़ते हैं और कार्बोक्सिलिक में भी पढ़ रहे हैं। ये दूसरी बार एस्ट्रीफिकेशन में बता रहा हूं, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले इसमें जो मेन पॉइंट है, मेन पॉइंट है ये या तो H two S O four, वो भी कॉन्सेंट्रेशन होना चाहिए उसकी प्रेजेंस में होगा, या फिर एच सी एल ड्राई, कैसा चाहिए? ड्राई चाहिए, इनकी प्रेजेंस में एस्ट्रीफिकेशन होगा। बहुत सिंपल सी बात है। हमारे पास क्या है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप है R C double O H plus, इसका हम एस्ट्रीफिकेशन करा रहे हैं, यानी एस्ट्रीफिकेशन किसके साथ होता है? अल्कोहल के साथ होता है। एक तरफ हमारे पास अल्कोहल होगा, अल्कोहल को मैं ऐसे लिखता हूँ, इसका ओ एच ग्रुप, इसका ओ एच ग्रुप, इधर का एच, आपस में रिएक्शन करेगा और in presence of H two S O four, acid medium में होता है ये। तो जैसे ही ये कंपाउंड फॉर्म होगा वो होता है R C double O O R dash, okay, plus यहाँ वाटर अलग हो जाता है, दैट इज वाटर, ये वाटर होता है, ये एस्टर ग्रुप होता है, एस्टर जीपी ग्रुप, ठीक है। ये अल्कोहल होता है, अल्कोहल्स, और ये कार्बोक्सिलिक एसिड होता है, कार्बोक्सिलिक एसिड। मैं इसकी विद मैकेनिज्म बात करूंगा, अभी फिलहाल मैं इसकी रिएक्शन बता रहा हूं, आप डायरेक्ट वे पे समझ रहे होंगे। अब देखिए थोड़ी सी मैं थोड़ा, हाँ, थोड़ा हटके बात करूंगा। यहाँ ये है और इधर ये है। तुमको पता है अल्कोहल जो है, थोड़ा सा एसिडिक नेचर इंडिकेट करता है। अब यहाँ का OH यानी ये बेस वर्किंग करेगा, ये इलेक्ट्रॉन खींच लेगा तो इस पर माइनस आने वाला है, और यहाँ ऑक्सीजन खींच लेगा तो इस पर प्लस आने वाला है। तो ये एज ए बेस वर्क कर रहा है, यहाँ बेस, थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे, ये एज ए एसिड वर्क कर रहा है। और कल भी बताया था, और ये बनाएंगे सॉल्ट। अब यहाँ से ये जो है इतना सेक्शन अलग हो जाएगा, ये वाटर अलग हो जाएगा, तो यहाँ जो अभी एक तरीके का सॉल्ट बन गया जिसको हम एस्टर कहते हैं। इस पर पॉजिटिव साइन आ गया और इधर इस पर नेगेटिव, इस पॉजिटिव को नेगेटिव की ज़रूरत है तो ओ आर डैश, तो ये एज ए सॉल्ट व्हाट इसे एस्टर कहते हैं हम, क्या कहते हैं, एस्टर। जैसा कि मैं एक एसिड की बात करूं, जैसे C S three C double O H plus N A O H, O H group है नहीं है, तो ये क्या करेगा, ये वाला इसको मैं घुमा के लिख देता हूँ एच ओ एन ए, तो ये यहाँ से वाटर रिमूव करेगा और वाटर रिमूव करने के बाद ये बनाएगा salt C S three C double O N A, sodium salt, और प्लस यहाँ वाटर रिलीज कर रहा है। इसी तरीके से वाटर यहाँ रिलीज हो रहा है, तो ये क्या है, सोडियम सॉल्ट है, सोडियम सॉल्ट या सोडियम एसीटेट, एसीटेट। अब इसको क्या बोलेंगे, इतना क्या पार्ट हो गया, दैट इज एसीटेट, इसे बोल सकते हैं हम एल्किल एसीटेट। क्या बोलेंगे, एल्किल एसीटेट, सेकंड नेम है, वैसे तो एस्टर है ही है। तो इस तरीके से इसकी मैकेनिज्म्स को फॉलो, अभी मैकेनिज्म्स नहीं है, ये मैं आपको बता रहा हूँ कि ये रिएक्शन ऐसे पॉसिबल है। मैकेनिज्म्स बताऊंगा, बहुत अच्छे से समझना है, मैं फिर बता दूं आपको। देखिए मैकेनिज्म्स आपके सिलेबस में नहीं आती, बट सीखना बहुत ज़रूरी है। उसे IITJEENEET जितने भी अच्छे अच्छे टॉप रैंक के एग्जाम हैं उनको फाइट करोगे तो ये सारी चीज़ें सीखनी पड़ेंगी। इसीलिए मैं प्रत्येक रिएक्शन में हर बार मैकेनिज्म्स बताता हूँ और मैकेनिज्म्स को सीखने की कोशिश करें। ये BSc second year third year में आती हैं ये चीज़ें, ओके। ये रिएक्शन, अब एक देखिए रिएक्शन हम बताते हैं, C S three C double O H plus alcohol है H O C S three और in presence H two S O four क्या बनेगा, C S three C double O C S three plus water अलग हो जाएगा। इसको बोलते हैं मिथाइल एसीटेट। क्या बोलते हैं, Methyl acetate. Okay, methyl acetate, ये क्या है एसीटेट, ये क्या है अल्कोहल। ओके, तो इस तरीके से हम इसका एस्ट्रीफिकेशन कर सकते हैं। अभी मैकेनिज्म्स की बात नहीं की, मैं मैकेनिज्म्स की भी बात करूंगा। पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जिससे कि आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करें। मैं इसे रेस कर रहा हूँ, स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से। अब मैं इसकी मैकेनिज्म्स की बात करूंगा कि एस्टर बना तो बना कैसे, एस्टर की एस्टर ही क्यों बना, अदर कंपाउंड क्यों नहीं बना, इस पे विचार करते हैं और आपको समझना है इसकी मैकेनिज्म्स को। मैकेनिज्म्स, क्रियाविधि बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको सीखना बहुत ज़रूरी है। देखिए ज़्यादा से ज़्यादा सीखोगे तो देखिए तुमको भी पता है कि एक किताब इतनी मोटी होती है, मॉडल इतना पतला होता है, और फिर उसमें भी बच्चे स्टूडेंट कहते हैं कि इसमें सर निशान लगा दो। तो क्या सीख रहे हैं आप? सीखने की कोशिश करिए ज़्यादा से ज़्यादा, तभी तुम भविष्य में कुछ कर पाएंगे, अदरवाइज तो आप जानते ही हैं क्या कर सकते हो। ठीक है, अब मैं एक सिंपल सी बात यहाँ एक अपना कॉन्सेप्ट हम बताएंगे। सिंपल सी बात में यहाँ है ये, ये चीज़, तो इसका ओ एच ग्रुप रिएक्शन करेगा और यहाँ जो फॉर्मेशन होने वाला है वो क्या होने वाला है, R C R double O O R dash. Okay, ये है एस्टर प्लस वाटर अलग हो जाएगा, इसको कहते हैं हम एस्टर। क्या कहते हैं? ये एस्टर है। अब बात हमें क्या समझनी है उस चीज़ को आप फॉलो करेंगे। हम मैकेनिज्म्स की ओर चलते हैं। हमारे पास एसिटिक एसिड आता है, C S three C double bond O H. Okay, अब इसको हम एसिड क्यों यूज करते थे, इसमें जो प्रेजेंटेशन थी वो एसिड की क्यों थी, क्योंकि इसको हम प्रोटोनेट कराएंगे। अब एसिड हमें H plus देगा, H plus, और इसके पास लोन पेयर होते हैं, इसके पास लोन पेयर होते हैं, ये लोन पेयर इसे डोनेट कर देगा। जब ये लोन पेयर इसे डोनेट कर देगा तो यहाँ स्पेसी कुछ इस तरीके की होगी, ओ डबल बॉन्ड इस पे H plus होगा और इधर क्या है, ओ एच है। अब यहाँ एक बात समझने की है कि भाई अब इस पे प्लस आ गया, अब इसे, इसे इलेक्ट्रॉन चाहिए तो ये बॉन्ड टूटेगा, ये बॉन्ड टूटेगा, ये पाई बॉन्ड यहाँ से टूट जाएगा और इसे इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देगा। जब ये इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देगा तो इस कार्बन पे पॉजिटिव साइन आने वाला है। अब इतनी देर में पिक्चर में कौन आता है, अल्कोहल आने वाला है। अब अल्कोहल आने वाला है, ये अल्कोहल है, इसके पास भी लोन पेयर होते हैं। अब ये लोन पेयर, ये लोन पेयर इसको डोनेट किए जाएंगे, इसको डोनेट किए जाएंगे, तब क्या होने वाला है, कुछ स्पेसीज इस तरीके की बनने वाली है। यहाँ C S three C O H O H C H three. और जब लोन पेयर इसने इसको डोनेट किया तो इस पर क्या आ गया, प्लस चार्ज आ गया। क्या आ गया, इस पे आ गया प्लस चार्ज, इस पे भयंकर वाला पॉजिटिव चार्ज आ गया और इधर क्या है, ओ एच ग्रुप जुड़ा हुआ है और इस ओ एच पे भी लोन पेयर है, इस ओ एच पे भी लोन पेयर है। अब इस प्लस को खत्म होने के लिए इस हाइड्रोजन को कुर्बानी देनी पड़ेगी, तो ये हाइड्रोजन कुर्बानी देगा तो ये H plus form में लग जाएगा। जब ये H plus form में जाएगा तो ये इसको इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देगा, ये लोन पेयर इसे डोनेट कर देगा, यानी ये जो है इससे लोन पेयर ले लेगा, यानी ये हाइड्रोजन इससे लोन पेयर लेगा और ये हाइड्रोजन कुर्बानी कर देगा। तो यहाँ कुछ कंडीशन इस तरीके की फॉलो होने वाली है, जरा समझने की कोशिश करेंगे। C S three C O H O C S three, ये हाइड्रोजन ने दे दिया और यहाँ कंडीशन ऐसी आ गई ओ एच एच, इस पे आ गया प्लस, इस पे क्या आ गया, यहाँ प्लस प्रेजेंट हो गया। यहाँ प्लस आने के बाद यहाँ लोन पेयर हैं आपके पास। अब ये एक बहुत अच्छा लिविंग ग्रुप हो गया, ये एक बहुत अच्छा लिविंग ग्रुप हो गया। अब ये लिविंग ग्रुप कैसे यहाँ से हटेगा, तो ये क्या करेगा, ये बॉन्ड टूटेगा, इस कार्बन पे पॉजिटिव साइन आने वाला है, जरा देखिएगा। अब यहाँ से ये वाटर अलग होगा, इस स्पीसी में से ये जो वाटर है ये अलग होने वाला है, समझें जरा। तो C S three C O C S three O H, इसके पास लोन पेयर है और इसने जो है इसको अपने हाइड्रोजन की कुर्बानी दे दी, तो इस पे क्या है, बहुत भयंकर पॉजिटिव चार्ज आ गया और यहाँ से वाटर बाहर हो गया। अब क्या होगा, अब इस पॉजिटिव को भी ख़त्म होना पड़ेगा, तो ये लोन पेयर जो हैं, ये लोन पेयर जो हैं इधर शिफ्ट होंगे। अब ये लोन पेयर इधर शिफ्ट होने वाले, जब ये लोन पेयर इधर शिफ्ट होंगे तो यहाँ क्या होने वाला है, C S three C double bond, C S three C double bond O H, इस पे प्लस आ गया और इसका माइनस खत्म, सी एस थ्री। अब इस ऑक्सीजन के H plus को भी खत्म होना पड़ेगा, तो ये बॉन्ड कुर्बानी दे देगा, ये वाला हाइड्रोजन कुर्बानी देगा। अब देखिए H plus form की मैं अलग चला गया और यहाँ देखिए किस चीज़ का फॉर्मेशन हो गया, that is ester. ये बन गया एस्टर। क्या बन गया, एस्टर। तो इस तरीके से एस्टर की जो मैकेनिज्म है वो ये फॉलो होती है। इस तरीके से हमारे पास एस्टर का फॉर्मेशन हो जाता है। तो एक बार दोबारा समझने की कोशिश करिए कि एस्टर का जो फॉर्मेशन हुआ वो कैसे हुआ विद मैकेनिज्म्स। हमारे पास जो H C L dry acid था या concentration H two S O four था, वो केवल इसलिए यूज किया क्योंकि हमें जो कार्बोक्सिलिक एसिड था उसको प्रोटोनेट करना था, H plus देना था। H plus कैसे दिया आपको समझिए, that is carboxylic acid कार्बोक्सिलिक एसिड। ये क्या है हमारा कार्बोक्सिलिक एसिड है। अब कार्बोक्सिलिक एसिड को H plus दिया है, यानी इसको प्रोटोनेट किया, प्रोटोनेटेड, इसको हमने प्रोटोनेटेड किया। प्रोटोनेटेड करने के बाद ये कंपाउंड बन गया हमारे पास। तुमको वैसे भी पता है कि जब एक कार्बन के पास दो OH ग्रुप हों तो वो अनस्टेबल होता है। कैसा होता है? अनस्टेबल। अनस्टेबल को स्टेबल करने के लिए हमें वाटर का मॉलिक्यूल्स निकालना होता है, तो वाटर का मॉलिक्यूल्स ये बाहर हो गया, आप देख सकते हैं वाटर का मॉलिक्यूल्स बाहर हो गया। यहाँ वाटर का मॉलिक्यूल्स कैसे बाहर हुआ? अब ये हमारे पास लोन पेयर है, इस कार्बन में पॉजिटिव चार्ज है, ये लोन पेयर इसको डोनेट करेगा तो इस तरीके की स्पेसी बन के तैयार हो जाएगी। फिर क्या हुआ, ये क्या है, ये हाइड्रोजन इसको यहाँ से H plus खत्म करने के लिए इस हाइड्रोजन को कुर्बानी देनी पड़ेगी, उसका H plus खत्म हो जाएगा और ये H इसके लोन पेयर से कांटेक्ट बना लेगा अपना, और यहाँ एक वाटर मॉलिक्यूल्स की स्पेसी तैयार हो जाएगी और वाटर मॉलिक्यूल्स यहाँ से बाहर निकल जाएगा। निकलने के बाद कुछ कंडीशन इस तरीके की होगी। अब इस कार्बन पे पॉजिटिव है भयंकर वाला और इस पे लोन पेयर है, लोन पेयर इस कार्बन को इलेक्ट्रॉन देगा, इलेक्ट्रॉन देने के बाद इसका पॉजिटिव साइन खत्म हो जाएगा तो और ऑक्सीजन पे पॉजिटिव साइन आ जाएगा। इस साइन को खत्म करने के लिए इस हाइड्रोजन को कुर्बानी देनी पड़ेगी अपनी, हाइड्रोजन H plus की फॉर्म में अलग चला जाएगा, क्योंकि H plus हमने लिया था प्रोटोनेट करने के लिए, अब इसने वापस फेंक दिया। इस तरीके से इसका एस्ट्रीफिकेशन हो जाता है और आगे भी आपको इसी तरीके से बैक टू बैक प्रीमियम मिलती रहेंगी। आप इसका फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब मैं एक इसकी रिएक्टिविटी पावर बताऊंगा अल्कोहल कार्बोक्सिलिक की। मैं वैसे विड्रोइंग ग्रुप और विड्रोइंग रिलीजिंग ग्रुप के बारे में एसिडिक नेचर कार्बोक्सिलिक का बता चुका हूं, और मैंने इस चीज़ को कंपेयर किया था, किससे कंपेयर किया था, अल्कोहल से कंपेयर किया था, फिनॉल से कंपेयर किया था और कार्बोक्सिलिक से। ठीक है, बहुत अच्छे से मैंने क्वेश्चन भी डाले थे, इससे आप पहले की वीडियो आप चेक कर सकते हैं। मैकेनिज्म्स क्लियर हो गई, रिएक्शंस भी क्लियर हो गई। इसके बाद हम आपको बैक टू बैक प्रीमियम मिलेंगे, बार बार कह रहा हूँ लगातार बने रहिए जिससे कि आपकी ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएं। अब मैं इसकी रिएक्टिविटी ऑर्डर की बात करूं in alcohol and carboxylic acid, ठीक है, reactivity order alcohols and carboxylic acid, ठीक है। अब एल्कोहल एंड कार्बोक्सिलिक एसिड की रिएक्टिविटी कैसे किसकी ज़्यादा होती है, सबसे पहले मैं आपको बता चुका हूँ एल्कोहल ग्रुप में जितने ज़्यादा कार्बन जुड़े होंगे उसकी रिएक्टिविटी पावर उतनी स्लो होती जाएगी और जितने कम होंगे उतना ही वो पावरफुल होगा। उसी तरीके से कार्बोक्सिलिक ग्रुप से जितने ज़्यादा कार्बन जुड़े होंगे वो उतना ही वीक उसकी रिएक्टिविटी होगी और जितने कम होंगे उतना ही ज़्यादा पावरफुल होगा। तो आप ज़रा समझने की कोशिश करिए, हमारे पास C H three O H है तो ये सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा, कार्बन को बढ़ाइए, C H three C H two O H ये थोड़ा वीक होगा। अब यहाँ दो कार्बन यूज हो रही है, मैं तीन कार्बन का कंपाउंड यूज करूँगा, सी एच थ्री का whole twice C H O H, तो ये थोड़ा और वीक है। अब मैं एक साथ तीन कार्बन का कंपाउंड यूज करूंगा, वो और ज़्यादा वीक होगा, सी एच थ्री का होल थ्राइस सी ओ एच, ठीक है। इस तरीके से इनकी रिएक्टिविटी पावर नीचे गिरती जाती है। अब इसके बाद में आपका एच, ये थोड़ा स्ट्रांग होगा। इसके बाद में जो ये C S three C double O H है ये बिल्कुल वीक होगा, और कार्बन बढ़ा दीजिए और ज़्यादा वीक हो जाएगा। C S three C S two C double O H और वीक हो गया। इसके बाद में और अगर आप कार्बन बढ़ाते हैं तो सी एच थ्री का whole thrice C C double O H, ये सबसे ज़्यादा वीक है। तो मैं, क्योंकि ये सभी क्या हैं, इलेक्ट्रॉनिक यानी इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है। ये क्या है, ये सभी जो कार्बन्स पे जो कार्बन जुड़े होते हैं वो सभी इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप होते हैं, एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होते हैं। इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप मैं बता चुका हूँ, इसके एसिडिक कैरेक्टर में जाके आप बात कर सकते हैं। इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसकी रिएक्शन इसी तरीके से होंगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।